आप देख रहे हैं Danger Zone और अब तक यानी अब से आधे घंटा पहले हमने बात की सिर्फ निवेश की, कुछ ऐसे स्टॉक्स पर चर्चा की जहां पर आप निवेशित हैं, लेकिन अब चर्चा होगी उन शेयरों की जिनसे आपको दूर रहना है, जहां आप अगर निवेशित हैं तो थोड़े से सतर्क हो जाइए और अगर ये स्टॉक्स आपने अपने portfolio में शामिल करने के लिए आ, समझे हुए हैं, सोचे हुए हैं तो अपने प्लान्स को ड्रॉप कर दीजिए। अलर्ट रहने की जरूरत है अगले आधे घंटे के दौरान उन सभी शेयरों को लेकर जिन पर हम चर्चा करेंगे। मेरे सभी सहयोगी मौजूद रहेंगे आपको बताने के लिए कुछ ऐसे शेयर्स जहां पर आज एक कमजोरी देखी जा रही है, गिरावट देखी जा रही है किसी नेगेटिव न्यूज फ्लो की वजह से। आ, बताएंगे आपको कुछ ऐसे स्टॉक्स भी जहां पर ब्रोकर हाउसेस बिकवाली की सलाह दे रहे हैं। कुछ ऐसे शेयरों का भी जिक्र करेंगे जहां पर फाइनेंशियल परफॉर्मेंस इस क्वार्टर में नहीं, बीते कई क्वार्टर से कंसिस्टेंटली वीक रही है और एक पेनी स्टॉक का जिक्र भी करेंगे। लेकिन शुरुआत करते हैं मनीष के साथ और सीधे जान लेते हैं उनसे कुछ ऐसे स्टॉक्स जहां पर एक नेगेटिव न्यूज फ्लो की वजह से आज एक बिकवाली देखी जा रही है। मनीष, कौन से स्टॉक्स हैं आपके पास और क्या वजह है इस गिरावट के पीछे?
धन्यवाद दीपाली। इस तरह के चार शेयर है जिसमें आज कहीं ना कहीं हमें अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। शुरुआत करेंगे एविएशन स्टॉक स्पाइस जेट से। देखिए, जिस तरह से हमने देखा कि कच्चे तेल में लगातार एक मजबूती बनी हुई है, उसकी वजह से पूरे एविएशन स्टॉक्स में खासतौर पर स्पाइस जेट में देखिए आज के ट्रेंड में गिरावट देखने को मिली है। पिछले कुछ दिनों का ट्रेंड देखिए, तमाम एविएशन स्टॉक्स है जो जिसमें लगातार कमजोरी बनी हुई है। अब माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में हो सकता है कि ए टी एफ की कीमतें ना सस्ती हो, बल्कि हो सकता है कि उसकी कीमतें भी बढ़ती हुई दिखे हो। इस वजह से हम देख रहे हैं कि स्पाइस जेट सहित तमाम एविएशन स्टॉक्स में देखने को मिला, क्योंकि उनकी कमाई का बड़ा हिस्सा, जो उनका खर्च होता है उनका बड़ा हिस्सा करीब तीस से लेकर पैंतीस परसेंट तक ए टी एफ पे जाता है। तो ऐसे में अगर उसकी कीमतें नहीं घटने की गुंजाइश बढ़ती है तो इन कंपनियों के लिए आने वाले दिनों में मार्जिन पर थोड़ा दबाव देखने को मिल सकता है। यही वजह है कि देखिए आज जो है स्पाइस जेट, जेट एयरवेज जैसे स्टॉक्स में गिरावट देखने को मिल रही है। दूसरा जो शेयर होगा धरानी शुगर होगा। पिछले कुछ दिनों में देखें शेयर में एक जोरदार रैली देखने को मिली थी, पूरे शुगर पैक में ये शेयर ने आउट परफॉर्म किया था, लेकिन अब इस शेयर में सीधे तौर पर मुनाफा वसूली देखने को मिली है। लगातार पाँच दिनों से इस शेयर में खरीदारी थी, करीब सत्तर परसेंट तक का उछाल शेयर में देखने को मिला है। लेकिन एक मुनाफा वसूली का दबाव आज के ट्रेंड में देखने को मिला, हल्की मुनाफा वसूली ज़्यादा तो नहीं है, तो ऐसे में थोड़ा सा इसमें संभलने की जरूरत है, क्योंकि हमने देखा कि कई सारे चीनी शेयरों में तेजी बिना किसी फंडामेंटल के बदले आ गई है और लगातार ये कंसर्न जत, जताया जा रहा है कि कई चीनी कंपनियां हैं जिनके वैल्यूएशन इस प्राइस पे कम से कम फेयर देखने को नहीं मिल रहे हैं। गोकुल रिफाइल्स होगा यानी गोकुल एग्रो होगा, जिसमें कि आज के ट्रेंड में हम देख रहे हैं दबाव दबाव देखने को मिल रहा है। पिछले कुछ दिनों में देखिए इस शेयर में भी एक जोरदार तेजी देखने को मिली थी, लेकिन चार दिनों से लगातार इस शेयर में जो है गिरावट देखने को मिली है। करीब चार दिनों में ये शेयर बीस परसेंट तक फिसल चुका है। ब्लॉक डील के जरिए जो है आज जो है करीब पाँच लाख शेयरों का सौदा हुआ था और जो मौजूदा भाव, हालांकि अभी फ्लैट टू पॉजिटिव ये कारोबार कर रहा है, बिना किसी चेंज के ट्रेड कर रहा है, लेकिन चौदह रुपये सतहत्तर पैसे प्रति शेयर के आधार पर ब्लॉक डील हुआ था। उसके बाद हमने देखा था कि शेयर में गिरावट देखने को मिल रही थी। और आखिर में जो शेयर होगा लंबोदरा टेक्सटाइल होगा। देखिए इसके नतीजे क्यू फोर के खराब थे और पिछले चार दिनों से देखिए शेयर में लगातार गिरावट का ट्रेंड देखने को मिला, करीब पंद्रह परसेंट तक गिर चुका है। तो कहीं ना कहीं खराब नतीजों की वजह से इस शेयर को लगातार पनिश किया जा रहा है। तो ये चार शेयर हैं जिसमें अलग अलग खबरों की वजह से हम देख रहे हैं कि या तो गिरावट देखने को मिल रही है या मुनाफा वसूली हो रही है।
Ji Manish, pretty long time you have come on this show और यहाँ से लेके जैसे आपने येट अनदर ब्रेथलेस परफॉर्मेंस दिया, but what is the U S P behind it? I just wanted to understand. आपने रिसेंटली सम पिक्स भी पोस्ट किए थे wherein you are you are having your all the headphones and you are jogging. Is this the U S P behind this breathless performance?
तो खुद ही कह दी। सबसे बड़ी बात है कि सारी खबरें याद है, स्टेमिना बेहतर हुआ है, तो निश्चित रूप से एक बार में सारी खबरें बताना ज़्यादा बेहतर होता है।
जी बिल्कुल,
Sure, all right, but uh, but Saurabh, your quick reaction, SpiceJet, Dharani Sugars, Gokul Agro और लंबोदरा टेक्सटाइल जैसे मनीष ने हाईलाइट किया यहाँ पर, is there any stock जिस पे you wanted to highlight and going forward जो प्रोस्पेक्ट्स बेटर लग रहे हैं आपको?
देखिए, जिस तरह से क्रूड प्राइसेस बढ़ रहे हैं तो मुझे लगता है कि उसका जो जिस तरह से पॉजिटिव इफेक्ट देखने को मिल रहे थे वो नेगेटिव इफेक्ट ज़रूर देखने को मिलेंगे। एविएशन स्टॉक्स जिस तरह से जो भाग रहे थे, जैसे अभी मनीष ने बताया, जो मेजर कॉस्टिंग होती है वो एविएशन टर्बाइन फ्यूल होता है। पीछे एविएशन टर्बाइन फ्यूल के प्राइसेस भी काफ़ी हद तक बढ़ गए हैं, तो मार्जिन वो देखने को नहीं मिलेंगे जो क्वार्टर में अभी रिसेंट क्वार्टर में परफॉर्मेंस देखने को मिली। तो मुझे लगता है कि एविएशन स्टॉक्स पर तो प्रेशर ज़रूर बना रह सकता है।
तो एविएशन स्टॉक्स पर प्रेशर रह सकता है नियर टर्म में, ऐसा मानते हैं सौरभ। तो अलर्ट रहिए अगर आप निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं, हो सकता है आपको बेहतर लेवल मिले एंट्री के लिए, और अगर आप निवेशित हैं तो भी आप सतर्क रहे। आपके कमेंट्स क्या हैं लोकेश? जो चार स्टॉक्स का जिक्र किया मनीष ने, spice jet, Gokul Das agro, Lambodara textile या फिर धरानी शुगर, टेक्निकली जहां पर आपको लगता है कि कॉशियस रहना चाहिए या फिर जो गिरावट आज दिख रही है, जो जहां स्ट्रेच हो सकती है?
देखिए दीपाली जी, अगर हम गोकुल दास, गोकुल एग्रो और लंबोदरा टेक्सटाइल्स की बात करते हैं ना, चार्ट्स लुक्स प्रीटी वीक और यहाँ पे साफ साफ इंडिकेट होता है कि आने वाले टाइम में यहाँ से पाँच से दस परसेंट की करेक्शन देखी जा सकती है। It gonna be good avoid for the investor, this is not the place to be in. इन तरह के स्टॉक्स में प्लीज इन्वेस्ट मत कीजिए, यहाँ पे पाँच से दस परसेंट की करेक्शन फर्दर देखी जा सकती है। अब जहाँ तक बात करते हैं स्पाइस जेट की, स्पाइस जेट में एक साइडवेज कंसोलिडेशन हो रहा है जहाँ पे stock has given a dream run from the levels of thirteen rupees and touched a high around ninety four, and because of the current market scenarios यहाँ पे एक साइडवेज कंसोलिडेशन मूवमेंट हो रही है where the support zone for SpiceJet is fifty rupees and the resistance is eighty six. तो किसी के पास अगर ये पोजीशन है तो अपनी अपनी पोजीशंस को Hold कीजिए and wait for the stock to consolidate and spend some time between this range. अगर छियासी के ऊपर ब्रेकआउट होगा तो आपको हंड्रेड रुपीज़ के लक्ष्य ऊपर की तरफ मिल जाएंगे।
जी चलिए, अलर्ट रहिए इन सभी स्टॉक्स को लेकर। लोकेश ने बताया कि टेक्निकली वीक लग रहे हैं ये शेयर्स और कॉशियस रहिए अगर आपके portfolio में है या फिर खरीदने के बारे में सोच रहे हैं।